हे दोस्तों, आज हम करने वाले हैं long A line cut. So ये कट ट्रेंडिंग में चल रहा है आजकल एंड दूसरा इसमें फ्रेशर बहुत गलतियां करते हैं, उनसे ये कट सही तरीके से नहीं होता। तो मैं आपको इजी तरीका बताऊंगा इसे हम कैसे बिल्कुल सही अच्छे तरीके से करेंगे। सो, सबसे पहले आपने फोर सेक्शन नहीं करनी है इसमें। जैसे कि मैंने इस तरीके से सेक्शन कर रखी है, यहाँ पे मैंने एक राउंड लिया एंड हेयर लाइन के साथ साथ मैंने एक सेक्शन लिया। मुझे नहीं पता कि इसका क्या नेम है सेक्शनिंग का। ये देखिए, आपने कुछ ऐसी सेक्शनिंग कर लेनी है एंड इस कट को बिल्कुल ज़ीरो डिग्री के एंगल पे करेंगे। यहाँ पे बाल है, यहाँ भी काटेंगे, ठीक है। तो इसमें जो गाइडलाइन होगी वो दोनों साइड से लेंगे, फ्रंट से भी बैक से भी। सो सबसे पहले हम फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, तो मैं यहाँ से एक पार्ट लूँगा। मैं यहाँ पे क्लाइंट क्लाइंट से पूछूंगा कि आपने फ्रंट पे कितने लंबे रखवाने हैं हेयर। ये लॉन्ग कट है, ये long a line कट है, ठीक है। इसमें फ्रंट हमारा लंबा रहता है, बैक हमारी शॉर्ट होती है। मान लो क्लाइंट ने इतने लंबे हेयर रखवाने हैं फ्रंट से, सो यहाँ पे होगी मेरी गाइडलाइन। ये देखिए, मैंने गाइडलाइन कट कर ली। तो अब आएंगे बैक पे, ये आपने ध्यान में रखनी है गाइडलाइन, ठीक है। ये रही हमारी गाइडलाइन। तो अब बैक साइड से एक छोटा सा सेक्शन लेंगे, पहले तो स्प्रे कर लेते हैं। यहाँ से आपने एक सेक्शन लेना है, अच्छे से कॉम करके ज़ीरो डिग्री के एंगल पे लेके आओ। अब देखो, हमने ये फ्रंट का कट किया है, अभी अभी गाइडलाइन बनाई है। तो ये वाली गाइडलाइन इससे लंबी रहेगी, तो ये यहाँ तक है। तो हम कम से कम इतने haircut करेंगे, ये देख लीजिए। सो कम से कम इतने बाल कट होंगे इसमें। तो अब बैक से गाइडलाइन बनाते हैं। तो मैंने चेक कर लिया कि मेरे कितने बाल जाएंगे, ठीक है जी।
सो मैंने यहाँ से एक बार स्ट्रेट कट लगा दिया, बिल्कुल मेरी दोनों साइड गाइडलाइन बन गई। अब मुझे कोई टेंशन नहीं है, किसी भी साइड से बड़े छोटे बाल नहीं रह सकते मेरे। आपने इस गाइडलाइन को कर लेना है डिवाइड इस तरीके से। यहाँ पे जो बाल है वहीं पे उसे सीधा कॉम करके काट देना है। तो इसमें फ्रंट रहेगा लॉन्ग, तो मेरी फिंगर होल्डिंग इसमें ऐसी आएगी, ठीक है। आपने ऐसी होल्डिंग रखनी है। एक बार पूरे सेक्शन को ही उठा लो। ये रही मेरी गाइडलाइन, ये देख लीजिए। इसे आपने बिल्कुल भी ऊपर उठा के नहीं करना, जहाँ पे बाल है यहीं पे अच्छे से होल्ड करके कट करना। अच्छे तरीके से इस सेक्शन को चेक कर लेंगे क्योंकि इसी पे हमारा सारा कट टिका हुआ है। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आ गई तो पूरे कट में मेरे प्रॉब्लम आ जाएगी, ठीक है जी। इस तरीके से होगा जी। तो अब इस साइड का कट करेंगे। ये रही गाइडलाइन हमारी फ्रंट की।
ठीक है, ये लीजिए, ये मेरी गाइडलाइन अच्छे से बन गई है। ठीक है, बिल्कुल इक्वल है ये। तो अब इसकी सेक्शनिंग कैसे लेंगे, ये हम ऊपर वाला सेक्शन करेंगे ओपन। ये इसकी सेक्शनिंग है, ऐसे ही लेते जाना है आपने, बिल्कुल इसी तरीके से। थोड़ी बहुत ही सेक्शनिंग टेढ़ी मेढ़ी है, कोई चक्कर नहीं है इसमें, क्योंकि नीचे हमारी गाइडलाइन बहुत अच्छे तरीके से बना रखी है। ऊपर वाले बालों को कर देंगे होल्ड। कॉम आपने बिल्कुल अच्छे तरीके से करनी है, जहाँ पे जो बाल है वहीं पे कॉम करके लेके जानी है। फोर्सफुली इस साइड का बाल आगे नहीं जाएगा, आगे का बाल बैक साइड पे नहीं आएगा। तो अभी आपने गाइडलाइन को फॉलो करना है जो नीचे वाली है हमारी। आपने क्लिप नहीं लगाना बालों में। ये रही हमारे नीचे गाइडलाइन। एंड आपको टाइम भी नहीं लगेगा इस कट को करने में, बहुत कम टाइम में आप इसे कंप्लीट कर दोगे।
देखिए ये साइड कंप्लीट। तो यहाँ से आपने सीधी कॉम करके बाल नहीं कट करने हैं, ठीक है, दोनों साइडों को डिवाइड ही रखना है। ये देखिए हमारे दो सेक्शन कंप्लीट। तो ये सेक्शन पूरा ले लेना। तो विचकार से आपने ये डिवाइड कर लेने हैं। अगर डिवाइड ना हुए तो बाल बड़े छोटे रह जाएंगे, ठीक है जी। तो अब बैक साइड भी करेंगे डिवाइड। ये देखिए जीरो डिग्री के एंगल पे आएंगे। बहुत सॉलिड गाइडलाइन है, इससे मिस होने का कोई चांस ही नहीं है गाइडलाइन का। ये क्लिप इस साइड लगा देंगे।
तो लास्ट में आपने क्या करना है, अच्छे से कॉम्ब करके चेक करना है कि कहीं पे कोई मेरा बाल बड़ा छोटा तो नहीं है। ये देखिए हमारा कट हो गया कंप्लीट। ठीक है जी। तो मैंने आपको बिल्कुल इजी तरीका बताया है, इससे इजी तरीका कोई और मुझे नहीं लगता कि और होगा। सो आपने इसे फॉलो करना है, अच्छे से कट करना है, क्योंकि सेक्शनिंग या ये वो कुछ मैटर नहीं करता, मैटर करता है रिजल्ट कि आपका कट बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। सो, मुझे ये सबसे इजी तरीका लगा है इस कट को करने का। सो, ऐसे ही हमारी और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। So thanks for watching my videos.